उत्रपदेश चकपंदी लेख पाल संग जन्पद शखा गोरफपूर द्वारदीवार्शिक अधिवेशन का ब्रस्पतिवार को कलिकेट परिसर इस्तित अधिवक्ता सभागार में आजिन किया गया अधिवेशन का उत्गाटन मुख अतिती उप संचालक चकपंदी गोरफपूर आधेश सिंग द्वारा मासरस्ति के चित पर माले अरपड करके किया गया उत्गाटन के बाद अधिवेशन के देश्ता चकपंदी करता संग के मंडल अध्यच मान देव सिंग ने किया तथा संचालन राजेश मिश्रा और संजेच चतरुवेदी ने किया इस दोरान अधिवेशन में संग द्वारा करणचारी समस्याओं से संबंदित 112 सुत्रिय मांग पर पत्र मुख अतिती उप संचालक चकपंदी को सौपा गया मांग पत्र में परमुख रूप से प्रांथ अस्तर पर लंबित पुरानी पेंशर भाली ग्रेजनपद में तैनाती जनपद अस्तर पर एसी पी का लाव और शेश बोनस महेंगाई बत्ता का बकाया इत्यादी दिये जाने उपलब्द कराए जाने की मांग की गई इसके तत्पस्चास और समती से निर्विरोध रूप से नई कार्कारणी का गठन किया गया और उन्हें शपत दिलाए गई इस समद्ध में को रख पुनी सौंदाता से बात करते वे चकवंदी लेखवाल संग के जिलादज राजेश विश्रा ने कहा के रहाईल आड़ मां कि और गई नद्ग Kramp inmiddagenे इसको बाया में कोषा उन्हें कि पोह उन्हें सुप पाया गईल। में कि अविगाल का उन्हें राजेश का फ्षान दुशंदाता गई जिलादेसका थादा जिलादेसका घूएप पहूदाई पाया जिलादेसका हम तो चकबंदी करता संग के अध्यक्ष है राजेश मिश्रा जिला अध्यक्ष है यहाँ पर आज यह उत्तरप्रदेश चकबंदी लेकपाल संग का एद्विभारती का दिवेशन है तो इसमें आज हम लोग आद्वेशन करेंगे और अपनी समस्याओं समधी देख मांग पत अध्यक्ष है और यह भी हम आप कोगत करा दें कि हमारी नई कारकान निर्विरोज रूप से गठीत हो चुकी है जिसमें हमारे रिशी केस पांडे जी को अध्यक्ष चुना गया है स्री कृस्ण मोहन पांडे जी मंत्री चुने गए हैं जनपत के स्री अखिलिस साहे जी कार सुजीत सुपरताप सेंग क्या है साही कौत मंत्री बनाए और इस साथ सुत्री आज चुना हुआा है तो नोथी से ब्सक्राइब हो करेंगा है निर्विरोज रूप से रुप से गठीत है कौदरा बनाएं यृति